हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग जो जानेंगे वो है Borax का स्ट्रक्चर। Borax की स्ट्रक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो Borax की जो फॉर्मूला होता है वो होता है N A two B four O seven ten H two. इसकी जो आयोनिक फॉर्मूला होता है वो होता है two N A plus B four O H whole four eight H two. ठीक है, तो नॉर्मल जो फॉर्मूला होता है वो होता है N A two B four O seven ten H two O, और जो आयोनिक फॉर्मूला होता है वो होता है two N A plus B four O H whole four eight H two. तो चलो हम लोग देखते हैं इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से आता है, B O B bond, B B bond, ये सारे क्वेश्चन यहाँ से आता है। तो जो फॉर्मूला है B four B four O H whole four eight H two, जो आयोनिक फॉर्म है, चलो देखते हैं कैसे ड्रॉ किया जाता है। तुम क्या करोगे, चारों बोरॉन को ऐसे लिख दोगे, उसके बाद चारों बोरॉन को एक एक ऑक्सीजन से अटैच कर दोगे। उसके बाद क्या करोगे, एनी टू बोरॉन को तुम ऑक्सीजन से अटैच करोगे, उसके बाद चारों बोरॉन में एक एक करके OH दे दोगे। तो क्या करोगे तुम पहले, तुम पहले चारों बोरॉन को लिखोगे, उसके बाद सबके बीच में एक एक करके ऑक्सीजन डालोगे और किसी भी दो बोरॉन को तुम ऐड कर दोगे। उसके बाद चारों बोरॉन में तुम OH डाल दोगे। अब तुम देखो ए वाला जो दो बोरॉन है ना, ये दो बोरॉन क्या हो गया, टेट्रावैलेंसी हो गया। तो बोरॉन जनरली ट्राइवैलेंसी होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो अभी ये जो नेगेटिव चार्ज बोरॉन है ये क्या है, sp3 हाइब्रिडाइज है, क्योंकि टेट्रावैलेंसी हो गया। और नॉर्मल जो दो बोरॉन है जो ट्राइवैलेंसी है वो मेरा क्या है, sp2 हाइब्रिडाइज। तो तुम्हें पूछ सकता है जो Borax में कितने बोरॉन sp2 हाइब्रिडाइज है, तो बोरॉन है जो sp2 है वो कितना है, दो है, दो है, दो बोरॉन क्या है तुम्हारा sp2 हाइब्रिडाइज है। तुम्हें पूछेगा कितने बोरॉन sp3 है, फिर भी तुम्हारा आंसर होगा टू बोरॉन sp3 है। उसके बाद तुम्हें पूछेगा कितने बीओबी लिंकेज है, बीओबी लिंकेज Borax में कितने बीओबी लिंकेज है, तो मेरा बीओबी लिंकेज कितना है, देखो one two three four five, तो मेरा फाइव है। तुम्हें पूछेगा कितना बीओ लिंकेज है, टोटल बीओ लिंकेज कितना है, तुम काउंट करो यहाँ पे जो टोटल बीओ लिंकेज है वो कितना है, फोर्टीन है, फोर्टीन बीओ लिंकेज है।
ठीक है, तो यहाँ पे तुम्हारा क्या आया, हमने क्या देखा बोराक्स की स्ट्रक्चर से, बोराक्स के स्ट्रक्चर के देखा ये sp2 and sp3 both hybridize हो सकता है। जहां पे टोटल जो BOB बॉन्ड है वो कितना है, 5 है, और जो BO बॉन्ड है वो मेरा कितना है, 14 है। ठीक है, तो यहां से क्या हुआ, हमारा जो भी बोराक्स, बोराक्स के ऊपर जो कंप्लीट इंफॉर्मेशन है वो सारे हम लोग कलेक्ट कर लिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है CSIR NET, GATE, IIT JAM, TIFR सारे एमएससी एंट्रेंस के लिए एंड पीएचडी एंट्रेंस के लिए। तो जो स्टूडेंट अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो और मुझे सपोर्ट करो। All the best, take care and bye bye.